हेलो दोस्तों, नमस्कार। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस प्रकार आप टीचिंग का दूसरा पड़ाव, यानी कि जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा कि किस प्रकार से आप स्क्रीन प्रेजेंट करके आप पढ़ा सकते हैं बच्चों को, तो आज इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आप White board का इस्तेमाल करते हुए बच्चों को इजीली पढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे कि मेरी मीटिंग स्टार्ट है। जैसा कि पिछले वीडियोस में भी मैंने बताया कि किस प्रकार से आप अपनी मीटिंग शेड्यूल करके स्टार्ट कर सकते हैं क्लासेस को। दूसरे वीडियो में मैंने बताया आपको कि किस प्रकार से आप अपने स्क्रीन को प्रेजेंट कर सकते हैं। तो आज उसी प्रकार मैं बताऊंगा कि आप स्क्रीन में आप साथ ही साथ आप White board का इस्तेमाल करते हुए किस प्रकार से बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आपको करना सिर्फ यही है कि आपको यहाँ पर राइट डाउन कॉर्नर पे आप देखिए मोर ऑप्शन का ऑप्शन आपको दिखता है, जहां पर तीन डॉट आपको दिखते हैं, आपको वहां पर क्लिक करना है। सबसे ऊपर में आपको ऑप्शन दिख जाता है ओपन White board का, मतलब white board openajam करके एक ऑप्शन आपको दिख जाता है जिस पर आपको क्लिक करना है। तो अब यहाँ पर आप देखिए मैंने जैसे पहले क्रिएट कर रखा था, अगर मैं उसको भी करना चाहूँ तो कर सकता हूँ, अदरवाइज अगर आपको न्यू White board यूज़ करना है तो आप न्यू White board भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे ही आपने न्यू White board यूज़ किया तो कुछ इस प्रकार से आपका White board ओपन हो जाता है, पर आपको दिख रहा होगा कि आपको यहाँ पर दिख नहीं रहा है। सेम उसी प्रकार बच्चों को भी वो चीज़ नहीं दिखती है। उसको दिखाने के लिए बच्चों को आपको करना सिर्फ ये होगा कि आपको स्क्रीन प्रेजेंट करनी पड़ी होगी। जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि आपको स्क्रीन प्रेजेंट करनी पड़ती है, सेम उसी प्रकार से आप विंडो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, या आप वहाँ पर आपको दूसरा भी ऑप्शन दिखता है। जैसे कि मैंने विंडोज सेलेक्ट किया तो कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपको वो चीज़ दिख रही है। आप बिल्कुल देख पा रहे होंगे कि कुछ इस प्रकार से आपका White board ओपन हो जाता है। अब मैं आपको White board में वर्क करके दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे कि मैंने पेन यूज़ किया। पेन यूज़ करते हुए मैं जो भी लिखना चाहूँ मैं आराम से लिख सकता हूँ, कोई टेंशन नहीं है। आप इसका चेंज भी कर सकते हैं, पेन की जगह मार्कर भी यूज़ कर सकते हैं। मार्कर कुछ इस तरीके से चलेगा। यदि मार्कर की जगह आप चाहते हैं कि हाइलाइटर यूज़ करें तो हाइलाइटर भी इस तरीके से आराम से आप यूज़ कर सकते हैं इजीली वे में। साथ ही साथ अगर आप ब्रश भी करना चाहते हैं तो ब्रश भी आप यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आप देख सकते हैं कि इरेजर का भी ऑप्शन आता है, आप इरेज भी कर सकते हैं एक एक चीज़। तो कुछ इस तरीके से ये ऑप्शन है। साथ ही साथ अगर आप इसमें भी आपको कुछ और ऑप्शंस भी मिल जाते हैं, जैसे कि आपकी ये लाइन है, आप इसको सेलेक्ट करके कहीं अलग ले जाना चाहते हैं तो वो भी आपके पास ऑप्शन मिल जाता है, जो कि google meet आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराता है।
उसके बाद आप इसको अगर चाहते हैं कि आप इसको एज अ नोट नोट्स के रूप में इसको चेंज करना चाहें तो यहाँ पे आप देखिए स्टिकी नोट्स करके ऑप्शन आ रहा है, उससे भी आप कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इमेज ऐड करना चाहते हैं, कुछ इमेजेस आप ऐड करके उस पर आप कुछ समझाना चाहते हैं तो आप यहाँ से इमेज पे जा करके आप इमेजेस सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर देखिए सर्कल अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं तो आपको जस्ट ऑप्शन ऐसे क्लिक करना है, आपके पास सर्कल क्रिएट हो जाता है। साथ ही साथ अगर आपको और भी क्रिएट करना, जैसे आप स्क्वायर, ट्रायंगल इस तरीके की या एरो, अगर आप जैसा भी क्रिएट करना चाहें अपने कंफर्टेबिलिटी के अनुसार आप कर सकते हैं इजीली। सारे ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल हैं। अब मान लीजिए कुछ यहाँ पर पढ़ाया गया हुआ है teachers के द्वारा, अब उसको लेज़र के द्वारा आपको समझाना है कि मान लीजिए ये कोई चीज़ें हैं, आप इसको समझाना चाह रहे हैं तो लेज़र के माध्यम से आप समझा सकते हैं, जो कि आप देख पा रहे होंगे आपने लेज़र खींचा और पीछे साइड से वो चीज़ें मिटती हुई जा रही है। तो आपको एक तरीके से पढ़ाने में बहुत ही आसानी होती है इसके थ्रू। तो आपको यहाँ पर ऑप्शन भी दिखता है, यदि आपको पूरा फ्रेम क्लियर करना है तो आप पूरा फ्रेम भी क्लियर कर सकते हैं, या कोई बैकग्राउंड आपको रखना है, जैसे कि आप लाइनिंग बैकग्राउंड आप सेलेक्ट कर सकते हैं, पूरा ब्लू भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आप इसको क्लियर, अगर आपने कुछ लिख रखा है आप उसको क्लियर करना चाह रहे हैं तो आप इजीली क्लियर भी कर सकते हैं यहाँ से क्लिक करते ही। साथ ही साथ अगर आपको नेक्स्ट पेज में जाना है तो आप पेज नंबर टू सेलेक्ट कर सकते हैं, आप नेक्स्ट पेज पे भी पहुंच जाएंगे। तो आई थिंक आपको अब समझ में आ ही गया होगा कि किस प्रकार से आप google meet में स्क्रीन शेयरिंग करके भी बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और निवेदन करता हूं कि इसके बारे में अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में अवश्य दें, क्योंकि आने वाले वीडियोस में आपके जो भी डाउट्स रहेंगे उसको हम आपको बता सकें। तो दोस्तों आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, आगे और भी उपस्थित होंगे google meet की और भी इंफॉर्मेशंस के साथ कि वो आपको टीचिंग पर्पस में किस प्रकार से हेल्प कर सकती है। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और यदि यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। Thank you so much. आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में। धन्यवाद।